Byte की खबरें लगातार देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं। इस खबर के प्रायोजक है जैना ज्वेलर्स, आबूलेन, MEerut.
डीपीएस नेशनल athlete meet boys 2019 का आयोजन कल यानी 14 से 16 नवंबर तक मेरठ स्थित दिल्ली पब्लिक स्कूल में किया जाएगा। एथलेटिक मीट में डीपीएस ग्रुप के 45 स्कूलों के करीब 500 से ज्यादा खिलाड़ी भाग लेंगे। एथलेटिक मीट व खिलाड़ियों को देखने के लिए 50 से अधिक प्रशिक्षक भी इस दौरान वहां मौजूद रहेंगे। पिछले छह सालों से यह आयोजन डीपीएस में चला आ रहा है। यह जानकारी आज एक प्रेस वार्ता में DPS Meerut की प्रो चेयरपर्सन शशि सिंह, निदेशक डॉक्टर आकांक्षा सिंह, प्रबंधक अतुल कुमार व प्रधानाचार्य सविता चड्डा व उप प्रधानाचार्य शलभ शर्मा ने दी। एथलेटिक मीट के समापन अवसर पर अर्जुन पुरस्कार विजेता नयन मोंगिया द्वारा विजेताओं को पुरस्कृत किया जाएगा। प्रथम विजेता खिलाड़ी को एक लाख इक्कीस हजार रुपए नगद व ट्रॉफी देकर सम्मानित किया जाएगा। आइए देखते हैं क्या बताया आयोजन से जुड़े इन लोगों ने।
मैं शलभ शर्मा, उप प्रधानाचार्य DPS Meerut. आप सभी को ये संदेश देना चाहता हूँ कि बाहर से आए हुए सभी छात्र जो कि यहाँ पूरे भारत से अलग-अलग विद्यालय डीपीएस से आ रहे हैं, वो यहाँ पूर्ण रूप से सुरक्षित हैं और उनके देखरेख का, रहने का बहुत ही अच्छे से व्यवस्था की गई है। सर्दियों के होने के नाते उनको गर्म पानी की व्यवस्था दी गई है ताकि वो थकने के बाद जब यहाँ अपना स्नान लें तो अपनी थकान को मिटा सकें। उनके भोजन का बहुत ही साफ सुथरे तौर पे प्रबंध किया गया है। और उसके अलावा एक और विशेष बात यह है कि शाम को जब वो थक जाएं तो उनके लिए हमने सांस्कृतिक कार्यक्रम का भी आयोजन किया है, जिसमें वो मानसिक रूप से अपनी थकान हटा सकते हैं। और इस पूरे आयोजन में DPS Meerut का पूरा स्टाफ, मैनेजमेंट और सपोर्ट स्टाफ सब लोग एक टीम की तरह मिलकर काम कर रहे हैं ताकि इस आयोजन को हम सफल बना सकें और यहाँ का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है इसका ऑप्टिमम यूज़ करके एक बड़ा संदेश पूरे मेरठ को दे सकें कि स्पोर्ट्स से भी बहुत बड़ा करियर बनाया जा सकता है। धन्यवाद।
डिस्ट्रिक्ट एथलेटिक एसोसिएशन के sectary होने के नाते मैं सर्वप्रथम बधाई दूंगा दिल्ली पब्लिक स्कूल को कि जो लगातार छः वर्ष से इस प्रतियोगिता का आयोजन मेरठ शहर में करते हुए आ रहे हैं। इस प्रतियोगिता को आयोजन करने से हमारे यहाँ पर एथलेटिक्स में बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस आता जा रहा है। डीपीएस स्कूल के इस प्रोग्राम की वजह से हमें राष्ट्रीय स्तर के खिलाड़ी मिल रहे हैं, जिसमें राधिका सैनी हाई जंप में और अर्नव त्यागी हाई जंप में हमें दो ऐसे athelete मिले हैं जो राष्ट्रीय स्तर पर हमारे ज़िले का नाम और हमारे प्रदेश का नाम रोशन करते हुए आ रहे हैं। इस प्रतियोगिता में डिस्ट्रिक्ट एथलेटिक एसोसिएशन की तरफ से सभी टेक्निकल ऑफिशियल्स, रेफरीज सभी राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर के कार्य करेंगे, जिसकी वजह से इस प्रतियोगिता में पूर्ण रूप से पारदर्शिता रहेगी।
इस प्रतियोगिता के अंदर जो इक्विपमेंट्स यूज़ हो रहे हैं वो अंतर्राष्ट्रीय लेवल के हैं और जितनी भी राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिताओं का आयोजन किया जाता है उसमें उन सभी इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम्स का यूज़ किया जाता है। हमारे लिए बड़े सौभाग्य की बात है कि दिल्ली पब्लिक स्कूल हमें एक ऐसा प्लेटफॉर्म देता है जिससे कि हम अपने खेल और खिलाड़ी का विकास करते हुए आ रहे हैं। इसके लिए हम उनके बहुत बहुत आभारी हैं। धन्यवाद।
नमस्कार, मैं Savita Chadha, principal Delhi public school Meerut. हमारे यहाँ पर inter DPS national athletic meet boys 2019 का आयोजन किया जा रहा है और आप सभी को बताना चाहूँगी कि ये डीपीएस सोसाइटी इस इवेंट को ऑर्गेनाइज़ करती है और होस्ट कोई भी डीपीएस करता है और हमारे लिए बहुत फ़ख्र की बात है कि this is our sixth consecutive year. ये हमारा छठा साल है जब DPS Meerut को ये अपॉर्चुनिटी दी गई है कि हम इस इवेंट को होल्ड करें। ये अपने आप में एक मेगा इवेंट है जहां हर साल नए रिकॉर्ड्स नेशनल लेवल के स्थापित होते हैं, बहुत रिकॉर्ड्स टूटते हैं और नए बनाए जाते हैं। इस साल जब जैसा कि हम सब जानते हैं कि 9 नवंबर को अयोध्या वर्डिक्ट आया, बहुत सारी कन्फ्यूजन और बहुत सारा डर और फियर था, पर जिस तरह DPS society, administration, school management और हम सब ने एक ही निश्चय किया कि लोगों को इस सिग्नल पहुंचाना बहुत ज़रूरी है कि कुछ भी हो जाए पर ज़िंदगी में शो मस्ट गो ऑन। हमें ऐसी जो बच्चे हैं और ऐसी युवा पीढ़ी तैयार करनी है जो इन सब प्रेशर्स के ऊपर सोच के काम कर सके और उसी के चलते इस जो ये जो आयोजन किया जा रहा है इसमें 45 डीपीएस स्कूल्स के बच्चे कल रात से ही school में पहुंच गए हैं। ये अगले 4-5 दिन यहीं पर रहेंगे क्योंकि ये इवेंट 14 नवंबर से 16 नवंबर तक चलेगा और इसके अंदर करीबन 524 पार्टिसिपेंट्स, 50 कोचेज़ और जैसा मैंने कहा 45 डीपीएस स्कूल्स पार्टिसिपेट कर रहे हैं।